मंदसौर नीमच के दौरे पर यूथ कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष महँगाई और कांग्रेस के कार्यकर्ताओं की गिरफ्तारी के विरोध में किया दौरा। मंदसौर नीमच का आज यूथ कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष विक्रांत भूरिया द्वारा दौरा किया गया है, जिस पर पूर्व मंत्री नरेंद्र नाहटा के निवास पर स्वागत सम्मान विक्रांत भूरिया का किया गया, जिसमें कांग्रेस नेता सोमिल नाहटा, नवीन शर्मा, परशुराम सिसोदिया, राकेश पाटीदार मौजूद थे। और मीडिया से चर्चा करते हुए यूथ कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष ने कहा कि भाजपा सरकार में कार्यकर्ताओं पर कार्रवाई की जा रही है और लगातार महँगाई भी बढ़ती जा रही है। उसके विरोध में मंदसौर नीमच का दौरा किया गया है और नीमच में भी कांग्रेस के कार्यकर्ता और नेताओं को गिरफ्तार कर कार्रवाई की गई है। उसके विरोध में एसपी कार्यालय का भी आज शुक्रवार को घेराव किया जाएगा और शुक्रवार को एक बजकर तीस मिनट पर मीडिया से चर्चा की गई है और कहा कि पेट्रोल, डीजल, दूध सभी चीजों के दाम लगातार बढ़ते जा रहे हैं, उसी का विरोध कांग्रेस पार्टी द्वारा किया जा रहा है और 10 तारीख से लेकर 17 तारीख तक अलग अलग तरह से महँगाई के विरोध में प्रदर्शन किया जाएगा और साइकिल रैली भी निकाली जाएगी और जहां जहां पर कांग्रेस के कार्यकर्ताओं पर कार्रवाई की जाएगी वहां वहां पर जाकर बड़ी संख्या में विरोध प्रदर्शन किया जाएगा।
आज हमारे प्रदेश अध्यक्ष जी हमारे बीच में हैं। जिस तरीके से मध्य प्रदेश में अराजकता बढ़ी है, चुन चुन कर लोगों पे केस दर्ज किए जा रहे हैं, उसके विरोध में आ, हमारे विक्रांत भूरिया जी प्रदेश अध्यक्ष के नेतृत्व में वहाँ घेराव है। और मैं कहना चाहता हूँ आपके माध्यम से, मैं जनता से अपील करना चाहता हूँ, महँगाई जिस चरम सीमा पर है, जहाँ बहुत हुई पेट्रोल डीजल की मार, बहुत हुई हाहाकार, अब की बार मोदी सरकार। पैंसठ रुपये में शिवराज सिंह जी साइकिल लेकर निकले थे और आज एक सौ पाँच रुपये है। कोरोना महामारी के काल में भारतीय जनता पार्टी के सारे नेता नदारद थे और आज ये स्थिति है कि लोग इस तरीके से परेशान हैं, बेरोजगारी हो, महँगाई हो, अराजकता हो। वहाँ नेमावर की घटना के बारे में अध्यक्ष जी बताएँगे कि किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी के नेता लिप्त हैं, उसके बाद भी सरकार वहाँ सुस्त है, मायूस है। हमारी मांग है सीबीआई जांच के लिए, जनता से अपील है कि इस अराजकता भरी सर, सरकार को जगाने का काम कांग्रेस करेगी, लेकिन आप साथ देने का काम करें।
आज मंदसौर नीमच में दौरा कार्यक्रम है और आज पूरे साथियों से मिलने, उनका जोश वर्धन करने के लिए आज मैं Mandsaur भी आया हूँ। रास्ते में सभी साथियों ने ज़बरदस्त स्वागत करा है और मुख्य जो आज का मुद्दा है नीमच में, जिस तरह से सिर्फ नीमच में नहीं पूरे प्रदेश में बीजेपी की सरकार दमनकारी नीति के माध्यम से हमारे कार्यकर्ताओं पर गलत एफआईआर कर रही है, गलत केस कर रहे हैं और कोई भी विरोध कर रहा है उसको सीधे सीधे जेल में डाला जा रहा है। इसका विरोध करने के लिए आज सब बड़े नेताओं के साथ में आज नीमच में हम इकट्ठा हो रहे हैं और एसपी ऑफिस का गिरफ् का घेराव भी करेंगे और इस तरह के कार्यक्रम अब जब भी हमारे कार्यकर्ता कहीं भी गिरफ्तार होगा, पूरे प्रदेश में हम जाएंगे और आंदोलन बड़े स्तर पर करेंगे। आज जो महंगाई की मार पड़ी है, जैसे पेट्रोल महंगा है, डीजल महंगा है, दूध महंगा है, तेल महंगा है, अगर कोई चीज़ सस्ती है तो सिर्फ वो आदमी की जान है। और ये बीजेपी सरकार पूरी तरह से कमर तोड़ने में लगी है। बिजली के बिल इतने ज़्यादा आ रहे हैं, महंगाई को लेकर भी एक बड़ा आंदोलन 10 तारीख से 17 तारीख तक पूरे प्रदेश में रहेगा और साइकिल यात्रा हर जिले में, हर विधानसभा में निकलेगी और लगातार इनका मुंह तोड़ जवाब भी हम देंगे और सड़क पर लड़ाई भी लड़ेंगे।